आज के हर अखबार में निकला है कि कोविड की तीसरी लहर भी आएगी। दूसरी लहर से अभी संभल ही नहीं पाए हैं कि तीसरी लहर की चेतावनी सर पर मंडराने लगी है। वैसे एक और बात बता दें कि तीसरी लहर के साथ साथ शायद तब यूपी का चुनाव भी आएगा। यूपी का चुनाव होगा तो जाहिर है जीतने के लिए कुछ बड़ा तो करना ही होगा। तो क्या प्रधानमंत्री मोदी तीसरी लहर को रोकने के लिए समय से पहले कोई पॉलिसी बना पाएंगे, या फिर बंगाल चुनाव की तरह ही यूपी चुनाव के वक्त भी देश को पैरालिटिक कर चुनाव प्रचार में जुट जाएंगे? नमस्कार, मैं आतिश कुमार और आप देख रहे हैं Ganga Times डॉट कॉम। आज हम बात करेंगे देश के मौजूदा हालात की। बंगाल चुनाव खत्म हो गए हैं मगर खेला अभी भी जारी है। TMC के कार्यकर्ता भाजपा के कार्यकर्ताओं की जान से खेल रहे हैं और केंद्र व अलग अलग राज्यों की सरकारें ना चाहते हुए भी लोगों की जान से। मौजूदा हालात इतने नकारात्मक हैं कि लोग हमसे सकारात्मक खबरों की उम्मीद करते हैं, मगर क्या करें, आंखें मूंद कर भी अगर सोचते हैं तो आजकल बस अंधेरा और आग की लपटें ही नज़र आती हैं। यह सब मैं आपको अवसाद में डालने के लिए नहीं बोल रहा, आज यह सब इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कोई नहीं बोल रहा। हालात यह हैं कि देश में ऑक्सीजन की अभी भी कमी है। जब पर्यावरण जैसे मुद्दे पर सरकार को घेरा जाता था तब वो यह कहकर निकल जाती थी कि यहाँ पेड़ काट रहे हैं लेकिन दूसरी ज़मीन पर इससे दोगुना लगा भी तो रहे हैं। ऑक्सीजन और ज़रूरी सामानों की आपूर्ति पूरी करने के बजाय सरकार का ध्यान सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट बनाने में ज़्यादा है। नेताओं की गंभीरता व प्राथमिकता का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि बंगाल में दंगे में एक दिन में चौदह लोग मरे तो भाजपा वाले धरने पर बैठ गए, लेकिन जो इतने दिन से रोज़ाना पाँच सौ हज़ार लोग मर रहे हैं उनके लिए धरने पर कौन बैठेगा? शायद सरकारें धरने पर ही तो बैठी थी, तभी तो ऑक्सीजन, दवाइयाँ, इन सब चीज़ की किल्लत है आज देश में। खैर, मैं यहाँ कोई रैंट वीडियो बनाने नहीं आया था। मैं बस इतना चाहता हूँ कि अगर आप खुद को सकारात्मक यानी पॉजिटिव रखने के लिए सारी नकारात्मक यानी नेगेटिव खबरें नहीं देख रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप मत देखिए या आप मत पढ़िए ऐसी खबरें, मगर इग्नोर करने के चक्कर में यह सब भूल मत जाइए। भूल मत जाइए कि कैसे महामारी के दौर में लोग महामारी से कम बल्कि सरकार, जो कि आजकल सिस्टम के नाम से जानी जाती है, उसकी लापरवाही से मरे। भूल मत जाइए कि सोशल मीडिया, जो कि लोगों को जोड़ने व बात करने के काम आता था, वो अब एक हेल्पलाइन मीडियम बन चुका है, क्योंकि सरकारों की हेल्पलाइन कहीं और व्यस्त है। भूल मत जाइए कि जब लोग अस्पताल के दरवाजे पर दम तोड़ रहे थे तब हमारे माननीय रेल मंत्री ऑक्सीजन ले जाती रेल का drone shot video social media पर डाल रहे थे। खैर, गुस्से में सब थोड़ा भटक जाते हैं, तो मैं भी आज थोड़ा भटक गया। वैसे तीसरी लहर और बंगाल हिंसा पर मुझे बात करनी थी, तो भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के विजय राघवन ने कहा है कि जिस तरह से संक्रमण फैला हुआ है उसे देखते हुए कोरोना की तीसरी लहर आना तय है। हालांकि यह अभी नहीं पता कि कब आएगी तीसरी लहर, इसलिए हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि शायद सरकार दूसरी लहर से सीख लेकर तीसरी लहर को रोकने के लिए तैयारी कर ले। आपको यह भी बता दें कि मौजूदा आंकड़ों को देखते हुए दूसरी लहर का पीक सात मई को आने की संभावना है। उसके बाद रोज़ाना आ रहे मामलों में गिरावट आएगी, ऐसा वैज्ञानिकों का मानना है। अब बात बंगाल हिंसा की करें तो हिंसा चाहे कोई भी करे या कहीं भी करे, हिंसा की सराहना कतई नहीं होनी चाहिए। mamata banerjee जितनी जल्दी ये समझ जाएं कि सत्ता पा लेने से कोई राज्य उनका नहीं हो जाता, गुंडई करना या करवाना दोनों ही सत्ता और लोकतंत्र के लिए खतरा है। हालांकि mamata banerjee ने मुख्यमंत्री की शपथ लेने के बाद ही कुछ अफसरों का तबादला कर दिया और उसके बाद हिंसा फैलाने वालों पर कड़ी कार्रवाई का आदेश दिया। मगर बीते दिन में जितना हंगामा बंगाल में हुआ है उसका खामियाजा तो लोगों को भुगतना ही पड़ा, क्योंकि सत्ता में बैठे लोगों का थोड़ी ना कुछ होता है। इन्हीं सब बातों और सरकारों से थोड़ी नाराज़गी के साथ आज मैं आपसे विदा लेता हूँ। बाकी आप लोग घर पर ही रहें। अगर कोरोना से ठीक हो गए हों तो पहले प्लाज्मा डोनेट करें और फिर वैक्सीन लगवाएं। जब तक वैक्सीन लगवाने का नंबर नहीं आता तब तक कम से कम मास्क तो ज़रूर ही पहनें, क्योंकि मास्क भी किसी वैक्सीन से कम नहीं। धन्यवाद।